यूपी में माफियाओं का खात्मा हो रहा है। आपने देखा होगा मुख्यमंत्री के कमान संभालने के बाद, Yogi की कमान संभालने के बाद ये जो आ, मामला है वो बढ़ता जा रहा है। बड़ी खबर सुन लीजिए, Ghazipur से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार afzal ansari, mukhtar ansari के भाई, गैंगस्टर माफिया mukhtar ansari के भाई afzal ansari का टिकट कट सकता है। समाजवादी पार्टी akhilesh यादव उनका टिकट काट सकते हैं। ये बड़ी खबर इस वक्त की, क्योंकि ये मामला है इलाहाबाद हाईकोर्ट से मिली गैंगस्टर एक्ट में चार साल की सजा और लाख रुपए का जुर्माना। और बता दें आपको, इसके वजह से जो BJP के पूर्व विधायक हैं कृष्णानंद, उन्होंने कहा है, कोर्ट से अपील की है कि mukhtar ansari की सजा चार साल से ज्यादा बढ़ाई जाए। लेकिन आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के जो उम्मीदवार हैं Ghazipur से, इनका टिकट इसी वजह से कट सकता है क्योंकि इनके लिए एक सुनवाई जो है वो टल गई। इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट को यह ऑर्डर दिया था कि इनकी सजा पर रोक लगा दी थी। चार साल की जो इनकी सजा हुई है उस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी थी। और आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के रोक लगाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस मामले में जल्द सुनवाई कीजिए तीस जून तक। लेकिन अब इलाहाबाद हाई कोर्ट के पास समय की कमी होने के बाद यहां पर समाजवादी पार्टी के नेता afzal ansari, mukhtar ansari के भाई पर सुनवाई मई महीने के लिए टाल दी गई है। बड़ी खबर, और समाजवादी पार्टी इसी वजह से उनके टिकट को लटका सकती है। अब समाजवादी पार्टी वैसे भी टिकटों को काट रही है। akhilesh यादव को आपने देखा होगा अभी नए नए चेहरे एक दो दाव लगाते नजर आ रहे हैं और afzal ansari पर गैंगस्टर एक्ट चल रहा है। तो देखिए गैंगस्टर एक्ट में इनको जो यहाँ सजा मिली थी, Ghazipur की विशेष अदालत ने इनको जो सजा सुनाई थी, उसकी वजह से इनकी टिकट जो है उनका कटने का चांसेस ज्यादा प्रबल हो गया है। सुनवाई टल गई है। आपको मैं बता दूं, अगर बातचीत की जाए तो उत्तर प्रदेश के Ghazipur में चुनाव सातवें चरण में है, यानी कि एक जून को है दर्शकों, एक जून को यानी कि लास्ट फेज, चुनाव का लास्ट फेज सेवेंथ फेज है, सातवां चरण है। और, और सातवें चरण में अगर बातचीत की जाए तो एक जून को यहां पर चुनाव, चुनाव होंगे, जहां नोटिफिकेशन सात मई को जारी किया जाएगा और नामांकन जो है वो चौदह मई को दाखिल होगा। तो देखिए चौदह मई को नामांकन दाखिल होगा, दो मई को सुनवाई होगी। तो दो मई को सुनवाई होगी, तो अगर इनके पास जरा भी इनका आंकड़ा फंसा कोर्ट में, इलाहाबाद हाई कोर्ट में इनका फंसा अगर आंकड़ा और सुनवाई अगर इनकी फिर से टल गई या इनको सजा बरकरार रही, इनको सजा इनकी कम नहीं हुई, तो फिर से चार साल तक ये कोई टिकट नहीं लड़ सकते, कोई भी चुनाव ये नहीं लड़ सकते, इनको टिकट नहीं जारी किया जाएगा। अब देखिए मैं आपको बता दूं, पंद्रह मई को नामांकन पत्रों की जांच के बाद उम्मीदवारों को सत्रह मई तक पर्चा वापसी का मौका दिया जाएगा। तो देखिए लास्ट फेज में यहाँ चुनाव है Ghazipur में और सात मई को नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। Ghazipur लोकसभा सीट पर चौदह मई तक नामांकन दाखिल होंगे और पंद्रह मई को नामांकन पत्रों की जांच के बाद उम्मीदवारों को सत्रह मई तक जब पर्चा वापसी का मौका दिया जाएगा। इसका मतलब है कि अगर हाईकोर्ट, इलाहाबाद हाईकोर्ट अगर जल्द सुनवाई नहीं हुई तो afzal ansari की उम्मीदवारी खतरे में पड़ सकती है। मैं आपको बता दूं यहां पर चार Afzal Ansari को चार साल की सजा के चलते चुनाव नहीं लड़ पाएँगे और सुप्रीम कोर्ट ने हालाँकि उनकी सजा पर रोक लगाई हुई है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सजा पर रोक लगा दी थी और बता दें आपको, जस्टिस संजय सिंह की सिंगल बेंच एक साथ दोनों अर्जियों की सुनवाई करेगी। Afzal Ansari को Ghazipur की जिला अदालत ने उनतीस अप्रैल 2023 यानी कि पिछले साल ठीक इसी महीने में, अप्रैल का महीना चल रहा है, यहाँ पर Afzal Ansari को सजा सुनाई गई थी चार साल की। सजा मिलने की वजह से Afzal Ansari को जेल जाना पड़ा था और उनकी लोकसभा की सदस्यता रद्द हो गई थी, लेकिन बाद में हाईकोर्ट ने Afzal Ansari को जमानत दे दी थी। तो बता दें आपको, इनको हाईकोर्ट ने जमानत दे दी थी, सुप्रीम कोर्ट ने इनकी सजा को टाल दिया, रोक लगा दी थी सुप्रीम कोर्ट ने कि चार साल की सजा जो है उस पर रोक लगा दी गई थी और फिर हम सुनवाई करेंगे। अब दो मई को सुनवाई होगी इलाहाबाद हाई कोर्ट में, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में यह मामला जाएगा। तो आप समझ जाइए इसमें अच्छा खासा टाइम टेकिंग है, अच्छा खासा इसमें समय लगेगा और इन समयों के निर्धारित समय पर उसके पहले लोकसभा इलेक्शन हो जाएँगे। चार जून को लोकसभा इलेक्शन के जो रिजल्ट हैं वो घोषित कर दिए जाएँगे। तो चार जून को परिणाम आएगा और अगर मई महीने में सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर लेगी तो हो सकता है कुछ राहत मिलता दिखाई दे, लेकिन अभी तो फिलहाल इसके चांसेस बिल्कुल शून्य नजर आ रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि Afzal Ansari के साथ ही BJP के पूर्व विधायक कृष्णानंद राय के परिजनों की अर्जी पर अफजाल की याचिका के साथ ही इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई होनी थी। इन्होंने अर्जी लगाई थी, BJP के पूर्व विधायक हैं और इन्होंने कृष्णानंद राय के परिजन ने इस अर्जी पर जो है वो याचिका के साथ हाईकोर्ट में सुनवाई होनी थी कि उनकी जो सजा है चार साल से ज्यादा बढ़ाई जाए। बता दें आपको, Afzal Ansari को Ghazipur के जिला अदालत में गैंगस्टर मामले में अच्छी खासी सजा सुनाई गई थी और एक लाख रुपए का जुर्माना इनके ऊपर तय किया गया था। और अब Afzal Ansari ने उस सजा को रद्द करने के लिए एक अपील दाखिल की थी और जबकि कृष्णानंद रॉय का परिवार इस अपील के खिलाफत में था और कहा था कि इनकी जो आ, सजा है वो बढ़ाई जाए। आपको बता दूं कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Afzal Ansari को जल्द राहत नहीं मिल सकेगी। एक तो चुनाव का समय है और चुनाव के समय के मद्देनजर अगर बातचीत की जाए तो आपने देखा होगा कोर्ट्स में जो है सुनवाई जो है वो तुरंत शीघ्र नहीं हो रही है। Afzal Ansari के वकील का कहना है कि हमारी जो याचिका है वो जल्द ही दाखिल हो और हमारी याचिका जल्द ही लाइन अप हो, सूचीबद्ध हो, ताकि हमारे मुवक्किल को जो है वो जमानत मिल जाए और जमानत ना भी मिले तो सुनवाई जल्द हो। मतलब जमानत अगर नहीं हो रहा तो कोर्ट क्या चाहती है, कोर्ट क्या दलील देती है। हालाँकि Afzal Ansari के वकील का कहना है कि इनको जो है वो निर्दोष हैं और इन्हें जो है हम छुड़ा लेंगे। लेकिन ये होते हैं जब आपके पास सबूत ऐसे तथ्य होने चाहिए। आपको बता दूं Afzal Ansari पर कई ऐसे मुकदमे दर्ज हैं और कहा जा रहा है कि ये सब माफियागिरी समाजवादी पार्टी के टाइम पर था और तभी तो समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं। और आपको बता दूं इन परिवारों के ऊपर अच्छे खासे आरोप हैं। अभी अभी mukhtar ansari का क्या हश्र हुआ आपने देखा। हालाँकि उनको जेल में नेचुरल डेथ हुई, हार्ट अटैक से उनकी मृत्यु हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी खूब विपक्ष ने बोला कि उन्हें मार दिया गया। लेकिन आपने ध्यान दिया होगा उत्तर प्रदेश की बात करें तो मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ के शासनकाल में कुर्सी संभालने के बाद हमने देखा कि माफियाओं का खात्मा हुआ है और माफियाओं के खात्मे के हिसाब से पूरे प्रदेश को माफिया मुक्त करने का ठेका सीएम Yogi ने ले रखा है और सीएम Yogi ने अभी रैलियों में यही बातें बार बार रिपीट किया है। आपको बता दूं कि सीएम Yogi जहां भी जाते हैं सबसे पहली बातचीत वो माफियाओं पर कर करते हैं और कहते हैं कि पहले जब माफियाओं का काफिला गुजरता था तो बड़े बड़े अधिकारी रुक जाते थे और इनके काफिले के आगे वो डर महसूस करते थे, अधिकारियों का ये हाल था। लेकिन अब हमने ये काम किया कि माफियाओं को नीचे से मिर्च लगा के उन्हें जो है उनको छौंक लगा दिया। तो देखिए यहाँ पे आपने देखा होगा माफियाओं पर Yogi आदित्यनाथ के बयान सबसे पहले पॉइंट आउट होते हैं। अभी चुनाव का माहौल चल रहा है, चार को रिजल्ट आएगा और अभी एक ही फेज का चुनाव हुआ है। इसी बीच afzal ansari पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई, इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई मई महीने में होगी। और बता दें आपको सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट को 30 जून का समय दिया है। हालांकि इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है वो मई के महीने में सुनवाई कर सकती है, 2 मई को सुनवाई हो सकती है और 2 मई के बाद सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट में कहा जा रहा है, मीडिया रिपोर्ट जो कह रही है, जो मैंने आपको बताया कि जल्द सुनवाई होने का, होने की जो बात है वो टल गई है। मतलब कि हो सकता है कि afzal ansari को जून के महीने में राहत ना मिले और इनकी सजा जो है वो बढ़ाई जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि रोक लगा दी थी, लेकिन अगर इनको मई के महीने में इनका मामला कोर्ट के अंदर साफ नहीं होता है तो ये नामांकन दाखिल नहीं कर पाएंगे और ये नामांकन का पर्चा नहीं भर पाएंगे। तो समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh यादव दूसरे को चुनावी मैदान में इस जगह से उतार सकते हैं, जो कि इनके लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि इनके ऊपर समाजवादी पार्टी कोई रिस्क लेना नहीं चाहेगी। और इधर जनता ये मांग कर रही है कि इनको सजा हो, क्योंकि माफियाओं का इतिहास पुराना है और समाजवादी पार्टी के टाइम पर ही ये इतिहास उभरा, लेकिन उभरने के बाद Yogi आदित्यनाथ ने इसको मिट्टी में मिला दिया है। तो Yogi आदित्यनाथ के आने के बाद माफियाओं को मिट्टी में मिलाने का की जो प्रोसेस है वो जारी है, प्रक्रिया जारी है। लेकिन इसी बीच यहाँ पर अगर ऐसे उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरते हैं, आपको बता दूं जनता ने ये कसम खाई है कि माफियाओं का खात्मा करने में हम सीएम Yogi का साथ देते नजर आएंगे। afzal ansari पर जो कोर्ट में सुनवाई होगी मैं आपको वो भी बताऊंगी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने तो फिलहाल इनकी सुनवाई टाल दी। तो खतरे में उम्मीदवार Ghazipur से afzal ansari, और अब देखने वाली बात होगी एसपी यानी कि समाजवादी पार्टी किसको वहां पर टिकट देती नजर आती है और किसको किससे पर्चा भरवाएगी। आप देखते रहिए और जो भी आपकी राय हो जरूर रखें। शुक्रिया आपका।